Ram Ram. आज का वीडियो यार कोई भी अदर वे में मत लेना। आज हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश और BIHAR की, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे उत्तर प्रदेश या BIHAR की अगर हम बात करें तो लिटरेसी, इलिटरेसी मतलब बेरोजगारी चरम सीमा पे है, अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो चरम सीमा पे है और गरीबी चरम सीमा पे है। यहाँ तक कि BIHAR 51.91% है इसमें जो गरीबी की अगर हम बात करते हैं तो। खैर हम यहाँ पे प्रॉब्लम की बात नहीं, हम बात करते हैं कि हम लोग ये बेरोजगारी इसको कम कैसे कर सकते हैं, क्या चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। समझो मेरी बात, UP BIHAR जो दो ऐसे स्टेट हैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कत ये है कि अधिकतर जो हैं जो पढ़ रहे हैं वो हिंदी माध्यम में, और हिंदी मीडियम की आज दुर्दशा हो रखी है, ये सबको पता है, ठीक है। अब यहाँ पे समझो मेरी लॉजिक की बात थोड़ा सा, मान लेते हैं अभी हमें मेरे पास कोई एग्जैक्ट रेशियो नहीं है, ठीक है, हम मान लेते हैं कि 5 करोड़ लोग जो हैं वो बेरोजगार हैं UP BIHAR दोनों को मिला के, ठीक है, UP BIHAR दोनों को मिला के हम बता रहे हैं 5 करोड़। ये संख्या हर साल बढ़ेगी, ये संख्या कम नहीं होगी, ये हर साल बढ़ती चली जाएगी जनसंख्या, ये कम नहीं होनी है। यहाँ पे हम ये बात कर रहे हैं 18 से 25 एज की, ठीक है। अब समझो मेरी बात, 5 करोड़ है मान लो, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, इसमें 75% वो लोग होते हैं जो पास होने के बाद sarkari naukri ki taiyyari में लग जाते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो एजुकेशन सिस्टम है, हम बहुत बड़ी बातें कर रहे हैं लेकिन यकीन मानो ये बातें तुम्हारे काम की हैं। अपना जो एजुकेशन सिस्टम है वो इस तरीके का हिला हुआ है कि यहाँ पे इंटर आते आते सिर्फ हमें इतना पता होता है कि हमें बीएससी करना है, हमें बीए करना है, उसके बाद हमें sarkari naukri ki taiyyari करनी है, दौड़ लगानी है, आर्मी में जाना है पढ़ाई करके, या तो फिर जो ज़्यादा अगर जूझा हुआ इंसान है तो आईएएस के लिए चला जाएगा, नहीं तो जितनी भी दरोगा पुलिस ये सब की आती है, इसमें कोई बुराई नहीं है, पहली बात इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन ये चीज़ तुम समझो, जब यहाँ पे 10 करोड़ का लगभग जनसंख्या है, वहाँ पे अगर 10 लाख भी वैकेंसी आ जाती है तो रेशियो आप समझो, रेशियो समझो कि अगर तुम 24 घंटे भी पढ़ रहे हो तो भी इतनी श्योरिटी नहीं है कि तुम्हारा सिलेक्शन हो जाए। हम किसी को डिमोटिवेट नहीं कर रहे हैं, लग रहा हो बुरा तो हाथ जोड़ के सॉरी है। तुम्हें अगर करना है, अंदर से आ रहा है कि तुम्हें वर्दी पहननी है तो तुम चले जाओगे, लेकिन सिर्फ इसलिए जा रहे हो कि एक नौकरी मिल जाए, कैसे भी करके हम sarkari naukri, नौकरी में घुस जाए, कैसे एक वर्दी मिल जाए, उसके लिए तुम 8-8 10-10 घंटे लोगों को हमने बर्बाद करते देखा है। हम यहाँ पे कितने ऐसे एग्जाम्पल ले आए जो 30-30 32-32 साल के हो गए, आज भी बेरोजगार हैं, आज भी बेरोजगार हैं, उनके पास डिग्री बी ए एम ए पता नहीं कौन कौन सी डिग्री है। सोल्यूशन क्या है उसके ऊपर बात करते हैं। तुम्हें पता है इंडिया बढ़ रहा है टेक की तरफ। सबसे पहली चीज़ ये समझो, इंडिया जो है टेक्नोलॉजी में बढ़ता ही चला जा रहा है, अब तो 5G भी अपने यहाँ आ गया है, ठीक है। अपने यहाँ सोशल मीडिया कहाँ पे पहुँच गया ये तुम लोगों को भी पता है, ठीक है, सोशल मीडिया कहाँ पे पहुँच रहा है। ऐसे बहुत से सेक्टर हैं, फिटनेस पे हम कहाँ पे हैं, ठीक है। अभी तुम लोगों को आधी तो नॉलेज ही नहीं है इन सब में कितना पैसा है। अब यहाँ पे हम आज थोड़ा sarkari naukri को साइड में रख के बाकी चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं। समझो ये तुम लोग अगर मेरा वीडियो तुम लोग देख रहे हो जो ट्वेल्थ में हो या कहीं पे भी हो, किसी भी फील्ड में हो, मतलब अभी तुम स्ट्रगलिंग फेज में हो अपने कि तुम्हें सरकारी नौकरी की तैयारी करनी है, क्या करना है क्या नहीं, हम तुम्हें एक एडवाइस देते हैं जो कि तुम्हें माननी चाहिए, हम ज़बरदस्ती करेंगे यार। कोई भी एक स्किल सीख के रखो मेरे भाई, भाई हो या बहन, एक स्किल कोई भी सीख लो यार। तुम, हम ये नहीं कह रहे हैं कि तुम एक लाख रुपए फीस भर के स्किल सीखने जाओ, तुम्हें इतने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे जहाँ पे इतने कोर्स चल रहे हैं, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये में आराम से तुम पूरा कोर्स तैयार कर सकते हो, पूरा कोर्स सीख सकते हो। जॉब मिलने की बात करें, एक होता है फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग फ्रीलांसिंग का मतलब ये होता है कि आप जॉब मांगते हो, ठीक है, आप अप्लाई करते हो, तुम्हारे पास कोई स्किल है, उसको तुमने अपलोड कर दिया कई तरीके के प्लेटफॉर्म पे, अब वहाँ से तुम्हें वो लोग डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे, तुम अपना थोड़ा उनको काम दिखाते हो, वो लोग डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं और यकीन मानो इतना पैसा देते हैं जितना तुम सरकारी नौकरी अगर हम बात करें बारह महीने में तुम जितना कमाते हो उतना दो महीने में कमा लोगे, लेकिन शुरुआत में नहीं होती ये कमाई। हम यहाँ पे ये नहीं कह रहे हैं कि पूरी तरीके से इसी पे लग जाओ, हम बस इतना कह रहे हैं कि जब तुम पढ़ाई कर रहे हो तो थोड़ा पैसा अपना निकाल के, थोड़ा टाइम निकाल के एक या दो स्किल पे काम करते रहो यार। एक दो स्किल पे डेली का डेढ़ से दो घंटा देते रहो। सरकारी नौकरी में नहीं सिक्योरिटी कि तुम्हारी लगेगी भी नहीं, हम तो कह रहे हैं अनसर्टेनिटी पूरे टाइम है कि लगेगी ही नहीं, ये तुम सोच के तैयारी करो, ठीक है। लेकिन जो दो घंटे हैं अपने वो किसी भी एक स्किल को दे दो। हम देखो, अब हम इनके बारे में तो हमें जानकारी नहीं है क्योंकि हम इतना एक्टिव नहीं है, हम फिटनेस की बात कर सकते हैं बस। एक महीने की, हम बता रहे हैं तुम्हें, एक महीने की अगर तुम बॉडी बिल्डिंग की तैयारी कर लेते हो कि वो पढ़ाई, और टोटल पढ़ाई का कॉस्ट पता है कितना है? सत्तर हज़ार रुपये, ठीक है। जितना तुम कोचिंग की फीस भरते हो उतना ही है लगभग सत्तर हज़ार रुपये, लेकिन इसके लिए कोई पैसा नहीं देगा तुम्हें, सबसे बनी बात है, ठीक है। सत्तर हज़ार रुपये में आप वो जो कोर्स सीखते हो उससे तुम महीने का एक क्लाइंट से पाँच हज़ार रुपये कमा सकते हो, एक क्लाइंट से। अगर तुम्हारे अंदर थोड़ी सी क्रिएटिविटी है तो तुम आठ से दस हज़ार रुपये भी चार्ज कर सकते हो, और ये एक महीने में आप जितने चाहो उतने क्लाइंट ले सकते हो अगर आपके अंदर थोड़ी बहुत क्रिएटिविटी। हमने सिर्फ एग्जांपल दिया, हम ये नहीं कह रहे सब लोग चले जाओ। योगा लड़कियों के लिए, मतलब हम बता रहे प्लेटफॉर्म खुले हुए हैं, नौकरी की कमी नहीं है। दिक्कत यह है कि हमारा दिमाग सिर्फ इतना है कि सरकारी नौकरी करनी, सरकारी नौकरी इतनी है और हम लोग इतने हैं, सरकार चाह के भी सबको नौकरी नहीं दे सकती है। प्रभु, ये हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, इस चीज़ पे थोड़ा फोकस करो, सबको नौकरी नहीं मिलेगी। लोग इतने हैं, इतनी नौकरियां, इतनी नौकरियां हैं, इतने लोग हैं, तो सबको तो नौकरी नहीं मिलनी है। तो इस चीज़ को दिमाग में डाल लो। एक दो, हम ये बिल्कुल भी नहीं करें कि अपना एफर्ट मत दो, तुम्हारा मन है, तुम्हारा ड्रीम है सरकारी नौकरी, तैयारी बेशक करो तैयारी यार, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर तुम्हारे पास इतना दिक्कत है कि तुम्हें ये लग रहा है कि अगर हमें चार साल लग गए तो घर में बैंड बजानी, एक स्किल पे काम कर लो, ये दो स्किल पकड़ के चलो, वो तुम्हें आगे इतना कमाते हुए तुम्हें दे देंगे, तुम्हें रिग्रेट नहीं होगा आगे चल के कि छः साल हमने तैयारी में घुसेड़ दिए।
मेरी बात अगर दो चार लोगों को भी समझ में आ गई होगी तो काफ़ी, हमें ज़्यादा सबको सफाई देने की भी ज़रूरत है नहीं। आज के वीडियो में बस इतना ही। देखो ये जो चैनल है वो आपको पता है sarkari naukri ki taiyyari के लिए ही है, लेकिन मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है जब बात आती है कि इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं तो फिर हमें समझाना चाहिए। Ram Ram, जय हिंद।